हम बात कर रहे हैं GOLDIAM international की। लास्ट ट्रेडिंग डे की बात करें तो स्टॉक ने हमको एक परसेंट के ऊपर के अपसाइड के साथ क्लोजिंग दिखाई है। बड़ी गिरावट के बाद स्टॉक ने बाउंस बैक किया है और हम देख सकते हैं लगातार बाइंग के बाद स्टॉक जो ऊपर की ओर सस्टेन होता नज़र आ रहा है। यहाँ से आप हमको उतना बड़ा सेलिंग देखने के लिए नहीं मिला। हम देख सकते हैं लगातार बाइंग जितनी बायर्स देखने के लिए मिले, बाइंग देखने के लिए मिली है, क्या यहाँ उतना हमको सेलिंग इस वक्त देखने के लिए मिल रहा है? तो इसका जवाब होगा नहीं। स्टॉक जो है 164 के लेवल को सपोर्ट बनाकर काम कर रहा है। यहाँ से GOLDIAM हमको और तेज़ी दिखा सकता है। यहाँ से और बड़े टारगेट और अप ट्रेंड GOLDIAM में हमको आने वाले दिनों में देखने के लिए मिल सकता है। 164 के लेवल सपोर्ट का काम कर रहा है इस वक्त। ब्रेकडाउन कर जाता है तो तगड़ा सपोर्ट रहेगा 160 का लेवल, तगड़ा और इम्पोर्टेंट सपोर्ट है GOLDIAM के लिए। GOLDIAM इसके 160 के ऊपर ही सस्टेन हो रहा है, तो ऐसे कंडीशन में अपने हाई को ब्रेकआउट दे सकता है और बड़े टारगेट देखने के लिए मिल सकते हैं। अगर आप सेफ एंट्री लेना चाहते हो, कंफर्मेशन का के लिए इंतज़ार करना चाहते हो सेफ एंट्री का, तो ये जो इसका रिसेंट आए 172 का लेवल, इसके ब्रेकआउट का इंतज़ार कर सकते हो। इसके ब्रेकआउट के बाद सेफ एंट्री एंट्री ली जा सकती है। तब इमीडिएट टारगेट रहेगा 170 का लेवल, इसको ब्रेकआउट कर गया तो नेक्स्ट टारगेट ये जो इसका है 172, इसके ब्रेकआउट के बाद नेक्स्ट टारगेट 175, 176 का लेवल, इसको ब्रेकआउट कर गया तो मेजर रेजिस्टेंस 180 के लेवल पर GOLDIAM फेस करेगा। 180 का लेवल जो इसका मेजर रेजिस्टेंस रहेगा। लेकिन इस लेवल से अगर बड़ा सेलिंग नहीं आता, इसके आसपास ही स्टॉक सस्टेन होता है, जैसा ये जो इसका हाई 176 का लेवल इसके ऊपर सस्टेन हो जाता है, इस हाई को ब्रेकडाउन नहीं करता 170, सॉरी 180 के लेवल से रिजेक्शन लेकर, तो वैसे कंडीशन में ब्रेकआउट के चांस बनेगा, फिर 180 का लेवल हमको ब्रेकआउट होता नज़र आ सकता है। वीडियो एजुकेशन पर्पज़ के लिए कोई बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है।
अगर आप DEMAT ACCOUNT ओपन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो।